दुनिया भर में फूड आइटम्स की भारमार है, हर देश की कोई न कोई खास डिश तो जरूर होती है इतना ही नहीं विश्म में बहुत सी ऐसी ऐसी फूड आइटम्स भी है जो उतनी महेंगी है अगर आप अपनी पूरी प्रॉपरेड़ी भी बेश दे तो भी उसका टेस तक नहीं जग सकते आप सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसी कोई सी फूड आइटम्स है जो इतनी महेंगी हो सकती है आए जानते हैं क्या है इन फूड डिश की खास बात पहला है इटालियन वाइट अलवा ट्रॉफल इस फूर की किमत जानकर आपके होश उट जाएंगे करीबन एक कोरोड रुपे की किमत की यह डीश मश्रूम की दुरला प्राचाती है इस मश्रूम को खरिदने के लिए बोली तक लगाते हैं सिर्फ देड़ किलो अलवा ट्रॉबल खरिदने के लिए कई बार करीबन एक लाग डॉलर खर्च करने पड़ते हैं दूसरा है अलमास केवियार अलमास केवियार नाम की इस डीश की कीमत करीबन साथ लाग रुपे है मचली के अंडों से बना यह डीश लगजरी फूड आइटम से इसकी खास बात है कि यह फूड आइटम लंदन के की आर हाउस एंड क्रिमियर के अलावा कही और नहीं मिल सकती है इसकी पैकिंग भी खास तरह से की जाती है 24 क्यारेट सोने में इसको पैक किया जाता है इसकी कीमत इसकी मात्रा की सबसे बढ़ती जाती है मेलर यानी के खरबुजा गर्मी के मौसम में तो यह सस्ता मिलता है आज हम आप जिस खास युवारी किंग मेलन की बात कर रहे है उसकी कीमत पंदा लाग होता है यह खरबुजा सिर्फ जापान की युवारी कवजे में पाया जाता है शायर इसके महेंगे होने का यही कारण है चाउता है डेंसुक ब्लैक बटर मेलन खरबुजे के अलावा तर्बुज भी बिनात महेंगा होता है डेंसुक ब्लैक बटर मेलन दुनिया में सबसे महेंगा है यहाँ आसान इसे नहीं मिलता इसकी बोली लगाई चाती है और उसी के हिसाब से इसकी कीमत भी परती चाती है लगबग 4 लाग की कीमत से बिखने वाला है अतरबुज बाहर से सक्त और अंदर से मुलाय होता है पीज़ा रोयल अपने हजार दो हजार की कीमत तक का पीज़ा तो खाया होगा लेकिन हाज हम जिस पिज़ा की बात कर रहे है वो कुछ खासी है इसकी कीमत है करीबन 3 लाग रुपे यह पीज़ा इटले के मशूर शेफ टॉमिनो को क्रोला का बनाया होता है इसकी टॉपिंग पर 24 क्यारेट के सोने का फ्लेक्स इस्तमाल किया जाता है इस खास पीज़ा पर शैंपेन भी डाली चाती है NMN News की रिपूट